दोस्तों, मैं गोविंद माली एक बार फिर आप सभी का एक नई वीडियो के साथ में मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको 10वीं पास पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पदों पर जो रेलवे लोको पायलट की भर्ती निकली है उसके संबंध में जो विस्तृत जानकारी है वो आज इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से मैं आपको देने जा रहा हूँ। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इसकी योग्यता क्या है, इसकी एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आवेदन सबमिट करने की जो अंतिम डेट है वो क्या है, साथ ही इसका जो एग्जाम होगा वो कब होगा, तो उसके संबंध में जो पूरी जानकारी है वो आज इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से मैं आपको देने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके कि इसकी विस्तृत जानकारी क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड का जो ऑफिशियल नोटिस है वो आपको बताने जा रहा हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं government of India, ministry of railway, railway recruitment boards, इसमें दिया गया है रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड में जो भर्ती निकली है वो ए एल पी की निकली है, यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट की। तो application are invited from the eligible candidate for the post of the assistant loco pilot given in the table below. The last date for submission of application is 19 February 2024। Application complete in the all respected must be submitted online only, ठीक है, यानी कि ओनली फॉर आपको ऑनलाइन ही इसका आवेदन करना है। इसकी जो अंतिम डेट है वो 19 फरवरी 2024 है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि जो एलिजिबल कैंडिडेट है वो अपना आवेदन 19 फरवरी 2024 से पहले भर ले, ओनली फॉर ऑनलाइन, ठीक है। इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट दी गई है opening date of the application, यानी कि इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो, हो गई है वो 20 जनवरी 2024 से। इसकी जो आवेदन फॉर्म है वो 20 जनवरी 2024 से शुरू हो गई है और इसकी जो क्लोजिंग डेट रहेगी सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन 19 फरवरी 2024 से, यानी कि 19 फरवरी 2024 इसकी लास्ट डेट है। लेकिन गाइज मैं आपको बता दूं कि जो 19 फरवरी 2024 है इसका आप बिना इंतजार किए, बिना समय से पहले आप अपना आवेदन कर लें, क्योंकि बाद में अंत में किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़े। साथ ही इसकी जो अंतिम डेट है इसके बाद में किसी भी प्रकार की डेट में बढ़ोतरी नहीं की जाएगी, यानी कि 19 फरवरी 2024 इसकी लास्ट डेट ही रहेगी। तो आप 19 फरवरी 2024 से पहले इसका आवेदन कर लें। अब मैं आपको वैकेंसी, तो vacancy post of the post क्या है, असिस्टेंट लोको पायलट। तो पे लेवल क्या है, लेवल 2 का, ठीक है, सातवां वेतन लागू होगा, ठीक है। इसमें जो वेतन होगा 19,900 से शुरू होगा, ठीक है, पर मंथ, ठीक है।
Medical standard A one. Age होगी जो एज है, यानी कि इसकी जो आयु है, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, किस उम्र का व्यक्ति आवेदन कर सकता है, तो इसमें 18 मिनिमम एज है वो 18 है और मैक्सिमम है वो 30 है। लेकिन इसकी जो एज कैलकुलेट की गई है 1/7/2024 तक आपकी 18 वर्ष होनी ज़रूरी है। साथ ही 1 जनवरी 2024 तक आपकी 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है, एक भी दिन ऊपर नहीं होना चाहिए। इसकी जो टोटल वैकेंसी रहेगी वो रहेगी 5696 रहेगी, ठीक है। तो एज ऑन एक सात दो हज़ार चौबीस for details please refer the to Sen number एक दो हज़ार चौबीस available the on the official website. अब मैं आपको बता दूं कि जो असिस्टेंट क्वालिफिकेशन यानी कि इसका जो क्वालिफिकेशन है तो matriculation S S C L C plus I T I from the requirement institute of the N C V T S C V T in the trade of the fitter electrician instrument mechanic. इसमें जो, जो आपकी योग्यता है वो इस चैनल के माध्यम से, इस पेज के माध्यम से, इसके नोटिफिकेशन के माध्यम से आप देख सकते हैं। इसमें जो यानी कि आपके पास 10वीं के पास के साथ साथ में आपकी आईटीआई भी होनी ज़रूरी है, जिसमें जो आप देख सकते हैं यानी कि आई 10वीं पास के साथ साथ में आपकी आईटीआई भी होनी ज़रूरी है। तो इसका जो ट्रेड है, आईटीआई का ट्रेड है, वो इस वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं। तो अब आपको सबसे पहले मैं आपको इसकी जो अब मैं आपको इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है ऑल कैंडिडेट्स यानी कि एस टी, एस सी और एक्स सर्विसमैन, फीमेल और ट्रांसजेंडर के अलावा जो ऑल कैंडिडेट हैं यानी कि ओ बी सी और जनरल कैंडिडेट है, उनकी जो फीस रहेगी वो पाँच सौ रुपये रहेगी। और S T, S C, ex serviceman, female, transgender के लिए जो फीस रहेगी और साथ ही इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस ई बी सी जिनकी फीस रहेगी दो सौ पचास रुपये, ठीक है। तो इसका जो आवेदन है requirement process for details please refer the जो सेन नंबर एक दो हज़ार चौबीस available the on the official website. How to apply for details please refer the जो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके माध्यम से ओनली ऑनलाइन आवेदन करना है, ऑफलाइन किसी भी प्रकार का आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। अब मैं आपको सबसे पहले एक एक क्रम वाइज मैं आपको इसकी जानकारी देने जा रहा हूँ। तो गाइज आप देख सकते हैं RRB ALP 2024 की जो पोस्ट है वो पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पोस्ट है, ठीक है। अब मैं आपको फुल ऑल कैंडिडेट्स जो फीस है, एप्लीकेशन फ़ीस है वो है पाँच सौ रुपये और for all candidates others S T, S C, ex serviceman, female, transgender, minorities and economically backward class E B C उस उनके लिए जो फीस रहेगी वो दो सौ पचास रुपये रहेगी। इसका जो पेमेंट मोड है वो ऑनलाइन है, ठीक है। इसकी जो स्टार्टिंग डेट है, फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट है वो बीस जनवरी 2024 से इसके फॉर्म स्टार्ट हो गए और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी उन्नीस फरवरी 2024 को रात्रि बारह बजे तक।
और इसका जो एग्ज़ाम होगा होगा सीबीटी फर्स्ट एग्ज़ाम होगा वो होगा जून अगस्त 2024 में, और सीबीटी का जो सेकंड स्टेज का जो एग्ज़ाम होगा वो सितंबर 2024 में। और इसकी जो C B C B A T नवंबर 2024 को होगा, यानी कि date of the aptitude test, ठीक है। फिर उसके बाद में जो एप्टीट्यूड टेस्ट होने के बाद में जो शॉर्ट लिस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, वो होगा नवंबर 2024 और दिसंबर 2024 में होगा, ठीक है। तो please the employee notification for the next circle of the requirement of the post of the ALP provisionally planning for the issue of the January 2024। इसकी जो मिनिमम एज रहेगी वो 18 वर्ष रहेगी और मैक्सिमम एज रहेगी वो 33 वर्ष, यानी कि जो है वो सूट के हिसाब से इसमें गिनी गई है। तो मुझे उम्मीद है कि ये, ये जानकारी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रही होगी और काफ़ी लाभदायक भी रही, रही होगी। तो गाइज आपको सलाह देता हूँ कि आप बिना कीमती समय आप अंतिम डेट का इंतजार किए बिना समय से पहले अपना एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म भर ले। तो please like and subscribe my YouTube channel. जय हिंद, जय भारत।